कि विजाल जर एक कोश्चन मेरे दिमाग में 3-4 दिन से गुम रहा है कि यह जो कोचिंगों में बहुत ज्यादा हड़कम मच रहा है तक से कोचिंगों में हड़कम बच हुई हर जगा बच्चों की तारीव भी तब कहीं न कहीं कोचिंगों में हड़कम और जो एसके बाद देखो क्या कहना है मतलब एसा हरकम क्यों मच रिजन क्या हो सकता है कि एसे सी जीडी और सीजिल 2020 के रिजल्ट के बाद कि बच्चे अब इस चक्कर में पड़े हैं कि कहीं कोचिंग वाला का हमारे पास होना यह आप सही कि रहे हैं मतलब कि कोई भी बुला लेगा कि खलाना बच्चा दिखानी कोचिंग से पड़ा हुआ है तो ऐसा कोल आ सकते संबाब ना इसे कोणों के आपने कई चात रहांगे जो अपन से पड़े होंगे हो सकता खता है कि उनकी पास संबाब नहीं आपके एक लम राइसा ही है तो कि वह तो सर मुझे ऐसा लगड़ा है कि भवार्ट प्रिक्रिष्ट के जवाले में अगर कोचिंग का यह मार्टेट उता तो हम साहद यह नहीं बता पाते कि अर्जुन किसे से बास्तविक में पुरें कि अगर कोचिंग की यहीं नहीं बता पाते कि अर्जुन वास्तविक में चाहते किसे अज क्या हो रहा है जैसी स्लेक्शन देता है जैसी वह सफल होता है हजार कोचिंग वाले अपने हक अऱ जमाते हैं कि यह बच्चा हमसे पढ़ा है अपना न लौ्टरी लगा रहे हैं कि ए ये बच्चा हमसे पढ़ा ये बच्चा हमसे पढ़ा इसमें जो ने जो पढ़ने वाले ज्याद कि वह इस बात कर तो करता हूं कि पूरा क्रेड़िट ले लेते हैं अगर एक बार बच्चा अगर पर पढ़ने देखा एंपी ने गर में एक बार अगर वो कोचिंग में चला गया होगा तो ये बच्चा तो हमसे पढ़ा है चाहे उसने एक दिन क्लास नहीं लिए हो खरीद नहीं को तो ऐसे बेट बहुत ज़्यादा जरुवत से ज़्यादा ले रहे हैं अगर मुझे लगता है अगर मुझे लगता है कि भारत के जिसने कोचिंग की नंबर आप जोड़ा जाए तो बढ़ा चला के बोलना याद रखिये जो सबसे जादा फरजी अगर नंबर आप स्लेक्शन बता रहा है तो वैसे लोग से एड्विशन लेने से परें दसवार विचार भी मस करिएगा क्योंकि नहीं तो आप हो सकता है अपना जेग पिटवा सकते हैं पहले ऑथेंटिक से आदमी से राय लिजे कि वास्तभी में क्या हो रहा है दो त्री चीज़ तो अगर मान लिजे कि केवल लिजे का क्या हुआ क्या उनकी बिल्कुल सेलेक्शन नहीं हुई उनकी भी तो लॉट्री लागी उसने मेहनत करके लिए रात और आप बस इतना बोल देना कि तुम तो मेरे पास नहीं पड़े हो मेरे माग तुम जीतना पैसा बोलोगे उतना देदेगी यह बात तो आप मत तो यह तो बात एकदम शटे के इस चीज़ को तो मैं मान सकता हूं अब जैसे देखो यह ऐसा नहीं बोला चाहता हूं कि कोचिंग ज्वाइन करना नहीं चाहिए कोचिंग कोच की तरह काम करता है कोचिंग कोच की तरह महाभारत के युद्ध में अर्जुन ने क्यों भी ज कोच है वह आपको मारदर्शन देरा है उसके रास्ते पर उसके नक्से कदम पर अगर अच्छे से महनत कर दिये तो आप भी इस सरकारी नोकरी के युद्ध में विजाई प्राप्त करेंगे अर्जुन की तरह कोचिंग का अपना महत्व है लेकिन उसके अनुशरन करना पड आप अपनी खुद के माध्यम से उसके अंदर के चल रहा है कि मैं स्लेक्ट हो गया हूं अब मैं कौन हो गया हूं सर आपको एक दम बताएंगे कि मैं कौन हो गया हूं ऐसा मैंने भी कई बार देखा है कि बच्चे जो अप्लाइन क्लास में लाइवरी में बेट रहते हैं जिस दिन उनका सेलेक्शन होगा है कि उनको जिस टीचर ने पढ़ाया उससे वो भी अपने आपको महान समने लगते कभी अरजुन अरजुन थे इन्होंने कभी द्रोनाचारस से उनको अपने आपको बड़ा नहीं माना लेकिन आज कल के बच्च वेक्ट हो गया है वो अपने आपको पता नहीं क्या मानने लगते एक सर उसको अच्छे सपर्श करेंगे आपको सामने जो बच्चे सफल हो मधर भड़ है करनाम आप पहलावर किया और जो विध्यारती सफल हो गया हुग उन्हों ने कोई नया तीर नहीं किमारा उसके पहले भी कई बिद्यारती कई लोग निकाल चुके बढर इंज्वाइतS backup मज़न लो इतने दिन से कई बार वो सकता आप फेल हुए होंगे, कई बार आप जटका खाये होंगे, कई सारी मेहनत की होएंगी, कई सारे अप और डाउन देखे होंगे, काहे को टेंशन में अहंकार चाती चोड़ा करके, टाइट ऐसे छप पनी चोड़, संतावन इंच बना के घूम रहे हो, पेपर निकाले हो, तीर मार देए, जुटνε के लगे हुए होंगे, तुम कई पहले आदमी तो हो नहीं की आपने तीर मार दिए, इसके पहले जिन्दगी में कामी नहीं हुआ है, आनंदलो, जिन्दगी में जो पहले दुख देखे होंगे, उससंब अफ हटा के, इनज्वाइआ इसले कि आपका स्लेक्शन हो गया आपकी पोस्टिंग बाहर में है और आप अपने सगी समंधी गाउं के लोगों से बात करना चुड़ देंगे कल चल कि आपके पापा मम्मी का परिजन का तबियत खराब होगा आप जरा बताइए उनको देखने वाला कौन दागार तो एहंकारी ब कोई आपका स्लेक्शन कैसे हुआ इतना सारा किताब बता देंगे 20 किताब तीकला बता देंगे 20 किताब इंग्लिज के 10 किताब बच्चा के 100 किताब पढ़ेंगे तो निकलेंगे तीसरा जो बच्चा पेपर निकाल लिया वो इस दुनिया का नहीं ब्रहमांड का इकलौता सबसे तेज विद्याद किया बाकी सब गदहा है उसके नजर में एक बात बतादू बाबू तुम्हारा लक्त था तुम्हारी किस्मत थी तुम्हारे पेपर का वो सही बक्त था सह समय था सब कुछ तुम्हारे फेवर में था तुमने पेपर निकाल लिये बाकी लोगों को गधा मत समझेगा जो पेपर निकाल लिया वो सबसे बड़ा दुनिया का सरुसेष्ट महान नहीं है उससे जादा नजाने कितने सारे महान घूम रहे हैं तो यह संबाते कर मेरी बा आपके लोगों में क्या हवावाजी में दो पहल पहलों है पहला जिस बच्चे का सिलेक्शन हो गया दुनिया सब उसके पिपर है बच्चा बच्पन चमत्कारी था इसके कईया क्रणाम यह जी से मुझे लगता है कि पका यह बच्च्च सेनलें करें लेंग एप्धो सेलेक बच्चे के पीछे पैसा है बुला लो इसको यहां पर अगर सिटी में भी कोई पड़ा हुआ है बच्चा उसको बुला लेते कि आप मतलब यह करी नहीं पाएं ऐसे बच्चों को सब्दों बोले जाते हैं पहला निरास हो जाता है लेकिन जिस दिन बच्चे का सिलेक्स तनु बच्पन से तेज तो हो गया यह तारी मतलब कि जद्वर से चापनु स्वाजी जादा करना जद्वर से बढ़ चड़ के आपको तूतरा पहलू बताते हैं अगर जिसका स्लेक्शन हो गया तो कुछ लों क्या है निगेटिव अफवा फराएंगे उसका तो लगता है पक्का किसी के साथ सेटिंगता पैसे उसे का उसने पैसा उसा बेकर कहिण ना कहीं अपना सेटिंगर आर्फ क topluleट लिया है क्या हमारे बच्मा होगा अब दूतरी ही बात जो बच्चे पूरा साल भर का खर्चा जोड़ लेंगे बताई कितना दो लाख रुपया लगता बताई ज़र पीस दो लाख रुपय तो नहीं लगता लेकिन एक मान सिकता है उसी बना लेते हैं अब कहीं पर आप उसे घर पर रखके देगे जो घर पर खाना खा रहा है सब कुछ काम कर रह लेकिन बहुति कम बजट में कोचिकों में पढ़ा हैं हो जाती है लेकिन एक मांचिक अबधाना यांसी बनानी है लोगों ने इसकी करण कई सारे बच्चे पंड नहीं पाते हैं यह वीडियो बनाने का मेरा मेन मक्षद था हम सभी गुरू जनव का बस एक मकसद था अभी ह नमारे साथ मनिश्चार भी है मनिश्चार का भी है केवल एक मक्सद था कि आप लोगों को हम सही बाते यह बता सकें जो कंकुलूजन था फाइनली कंकुलूजन यह था कि कोचिंग के हवावाजी से दूजर हैं जो बिद्ध्यार्थी बास्तबीक रिजल्ट जितना है उतन सवही एक्छूल नंबर बताएं दूसरी जो बच्चे सफल हैं हें कार करते हैं कि अपने साराथ ही मिट्शागे सम personalities मंदी को भूल जाते हैं इतना जादा एंकाय में लिन हैं कि वो अपने चोटी जो समान से समान मौलिक चीज़ें वो भी भूल जाते हैं ये गाउं के लोगों कि मैंने बताया कि जो आदमी सफल हो जाता है उसके पक्छ में बात करते हैं जो सफल रहता है उसको तुनिए दिखाटे हैं डूफनी चीजे निगेटिवीटी फैलाते हैं जो सफन हो जाता है उसको मोरल करते हैं पैसे के नाम पर अपनी गरीबी को आगे बढ़ाकर उसको निचे दिखाकर आगे बढ़ने जिनका भी हुआ है उनको बहुत बहुत बदाईयां और बहुत ज्यादा और दिखे जिन लोगों का नहीं हुआ विल्कुल घबराने की जरूद नहीं है दिखे यह क्यों एक सीड़ी है एक पड़ाव है अभी जिन्दकी बहुत लंबी है और हमें नियांतर चलते रहना है तो एक दिन आज देखिए हम भी एक पानी की बूंद के समाने और ये जो बूंद है एक ना एक दिन अपने मकसद में अपने महासागर में मिल जाएगी तो भले आप आज एक पानी की बूंद हो आपको एक ना एक दिन महासागर से मुलाकात होगी तो चलते हम इसी के साथ और आप ही गलत करेंगे तो कैसे समाज में बाकी लोग अच्छा कर पाएंगे आप लाते हैं आप दस-दस कोचिंग में बता देते हैं कि मैं दस-दस कोचिंग में पढ़ाओं इससे जो नए अभ्यारती हैं वह बहुत ज्यादा कोचिंग में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ सेलेक्शन होते हैं उसमें अड्मिशन लेते हैं जबकि वह यह निरने ने ले पाते हैं कि बास्तविक में कौन सी कोचिंग आपके लिए मेहनत कर पाती है रोई सर्से बस थोड़ा सा अंत कराना चाहिए जैसा कि सर ने बताया कि बच रियल में कुछ करना चाहिएं और स्वेक्टर हो चुके हैं इसे मेरा इतनी है कि उनको जो रियल्म है क्या पढ़ाई करना चाहिए कैसे करना चाहिए की sino का प्रियोंग करना चाहिए वो सही बताना चाहिए आपको जवर्दस्ती कोचिंगो के भेकावे में आकर एसी कई सारी काहन या नहीं बताना है जिससे बच्चे का माइंड डाइवरड हो कौसेस करना है कि हम स्लेकć हुए है थो हमारे gwbt कौन से मेलत लगी है हमने कौन-कौन से काम करें जिनके ने कहीं रिजेक्ट हुए हैं तो ऐसी बातों को बच्छों के सामने रखना है कि सर हां सच में ऐसा होता है बच्छों के साथ तब हम मिलते हैं दोस्तों ऐसी एक अगली वीडियो के साथ और आप लोगों को जागरुप करते रहेंगे इसको अब आपको एक अच्छी शुरुवात किये मैं से विसाल सरने तो मैं चाहरा हूं कि आप लोग एक ऐसा कमेंट व साथ में भी नहीं बहुत सारे बस्ते बेट करते हैं कि टीचर पड़ा है या हमें ऐसा भारी घ्यान दे। आं-लायन क्लास की वे सीमा होति हैं तो हम कुस्छ सब्सक्रें का प्रियूग करके आपको घ्यान नहीं देते हैं वहाँ सारे ऐसे मोटिवेटर मोटिवेटर हैं दोस्तों जो किसे है इस को आप एक श्टुबू cuerठ में सोचीए ना कि कि आप रहत यहार ने आपको सुचना है और इस पर आपको बिचार है जो कमेंडτο क्रूप में लिखना है ठीक है दोस्तों खणिन्य बाद ऋबाद आ